Alright guys, welcome back to my YouTube channel. और फ्रेंड्स, हम लोग सीख रहे थे यहाँ पे स्प्रिंग बूट और हम लोग ने काफ़ी वीडियोस स्प्रिंग बूट में कवर कर लिया है। अभी तक आपने सीरीज़ नहीं एक्सेस की तो आप जरूर सीरीज़ की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, एक बार जरूर एक्सेस करिएगा। काफ़ी चीज़ें आप सीखने को सीखने को पाओगे इस वाले सीरीज़ में। और हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो में देखा था कैसे हम लोग जे डब्ल्यू टी ऑथेंटिकेशन करेंगे करेंगे क्या मतलब हम लोग ने अभी सिर्फ एक्सप्लेनेशन देखा है कि basically J W T authentication, J W T क्या है और इसका पूरा प्रोसेस क्या होता है। अगर आपने नहीं देखा तो आप पिछला वीडियो जरूर वॉच करिए। अब हम लोग को क्या करना है, इस जे डब्ल्यू टी ऑथेंटिकेशन को जो हम लोगों ने अपने वीडियो में समझा था उसको अब हम लोग प्रैक्टिकली कर करने जा रहे हैं, मतलब नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग करेंगे। इस वीडियो में क्या करेंगे हम लोग, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हमें एक प्रोजेक्ट क्रिएट करना होगा, लेकिन अब हम लोग प्रोजेक्ट अपने IntelliJ आइडिया में क्रिएट करना चाहते हैं और वो भी कम्युनिटी वर्जन, फ्री वाले वर्जन में क्रिएट करना चाहते हैं। तो अब आपके पास ऑप्शन कैसा है, ध्यान से देखिए। <clears throat> हम लोग क्या कर सकते हैं, एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं स्प्रिंग इनिशियलाइजर से। सबसे पहला तरीका है, सबसे आसान और बेस्ट तरीका है कह सकते हैं, सबसे ईजी तरीका है। आप सिंपली गूगल पे आओगे और यहाँ पे सर्च करोगे, यहाँ पे स्प्रिंग इनिशियलाइजर, ठीक है, यहाँ पे सर्च कर लोगे और जो पहली वेबसाइट होगी ओपन होगी start dot spring dot I O. Simply हम क्या करेंगे, इस वेबसाइट को ओपन कर लेंगे, परफेक्ट है, और यहाँ पे पूरी डिटेल भर देंगे और उसके बाद हम सिंपली प्रोजेक्ट को डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है जनरेट, आपके पास जिप फाइल डाउनलोड होगी और सिंपली आप क्या करोगे, इसी से ओपन कर लोगे। बट बार बार ये काम करना, क्योंकि हम लोग ये सब चीज़ देख चुके हैं, और तो बार बार ये काम करना थोड़ा सा टायरसम प्रोसेस है, मतलब थोड़ा सा थकाऊ प्रोसेस है, बार बार करना नहीं चाह रहे हो। तो जब आप कोई प्रोग्रामिंग करते हो प्रोग्रामिंग वर्ल्ड में, तो प्रोग्रामिंग वर्ल्ड में या फिर कोई भी मैथमेटिक्स वर्ल्ड में, या मतलब एक काम करने के अनेक अनेक अलग अलग तरीके हैं। मतलब कोई काम आप एक ही चीज़ को आप दूसरे तरीके से कर सकते हो, कोई बंदा उसी चीज़ को दूसरे तरीके से कर सकता है। तो यहाँ पे भी वही लॉजिक चलता है। यहाँ पे भी क्या है, एक काम को अलग अलग तरीके से किया जा सकता है। तो स्प्रिंग बूट के प्रोजेक्ट को क्रिएट करने के मतलब अलग अलग तरीके हैं। जैसे आप अगर आप एस टी एस यूज़ करोगे तो वहाँ पे डायरेक्ट आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इक्लिप्स यूज़ करोगे तो वहाँ पे आपको प्लगइन यूज़ करना पड़ेगा। उसी तरह साथ ही साथ में अगर हम लोग IntelliJ आइडिया में प्रोजेक्ट क्रिएट करना चाह रहे हैं तो जब आप न्यू प्रोजेक्ट पे क्रिएट करोगे, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं आएगा स्प्रिंग बूट का, तो अब दिक्कत हो जाएगी। तो लोग सोचने लगते हैं कि भैया ऑप्शन नहीं आ रहा तो आप क्या करें। तो एक तरीका जो मैंने बताया, आप स्प्रिंग इनिशियलाइजर से प्रोजेक्ट को डाउनलोड करो और यहाँ पे सिंपली इंपोर्ट कर लो। ये मैं पहले भी वीडियोज़ में बता चुका हूँ, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पे प्रोफेशनल वर्जन यूज़ कर रहे हो, कम्युनिटी वर्जन आप नहीं यूज़ कर रहे हो IntelliJ आइडिया के फ्री वाला नहीं, अगर आप पैसे दे के खरीदो, और वैसे बात पैसे दे के खरीदोगे तो कुछ फीचर्स ज़्यादा ही आपको मिलेंगे, तो वहाँ पे आपको स्प्रिंग बूट का ऑप्शन मिल जाएगा और उस वाले में पैसे वाला जो आपने दे के खरीदा है उसमें बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मिलेंगी, ठीक है, बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। बट अब हम लोग को नहीं, हम अब जिदिया गए हैं कि भैया हमें क्या करना है, हमें फ्री वाले में ही स्प्रिंग बूट प्रोजेक्ट क्रिएट करना है, यहाँ पे ऑप्शन आना चाहिए। क्या ये पॉसिबल है? जी हाँ फ्रेंड्स, ये पॉसिबल है और इसी को हम लोग करने वाले हैं। हम लोग चाहते हैं, क्योंकि हम लोग को <clears throat> फ्यूचर में बहुत सारे प्रोजेक्ट को क्रिएट करना है, तो बार बार हम लोग ये नहीं कर सकते कि हम लोग वेबसाइट ओपन करें, यहाँ से प्रोजेक्ट क्रिएट करें। छोटी छोटी चीज़ के लिए अगर हमारे पास यहीं पे ऑप्शन मिल जाए एक स्प्रिंग बूट का तो कितना अच्छा होगा, कितना अच्छा होगा, क्योंकि हम लोग को बहुत बार प्रोजेक्ट को क्रिएट करना होता है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहीं से डायरेक्ट प्रोजेक्ट को क्रिएट कर लिया करेंगे। तो अब हम लोग इस वीडियो में यही देखेंगे कैसे हम लोग कम्युनिटी वर्जन फ्री वाले में स्प्रिंग बूट का प्रोजेक्ट कैसे डायरेक्टली यहीं से क्रिएट करेंगे अपने IntelliJ आइडिया से। तो सिंपली हम लोग क्या करते हैं, इसको क्लोज कर देते हैं ब्राउजर को, ब्राउजर की ज़रूरत नहीं है। ऐसा ना लगे आप लोग को कि मैंने डायरेक्ट वहाँ से डाउनलोड करके ओपन करके दिखा दिया और आप लोग को बेवकूफ़ बना दिया। हमने सिंपली ब्राउजर को क्लोज कर दिया है और हम लोग यूज़ करने वाले हैं एक प्लगइन जिसका नाम है स्प्रिंग असिस्टेंट। बहुत कमाल का प्लगइन है, वो इनेबल कर देगा यहाँ पे ऑप्शन जिसकी हेल्प से हम लोग प्रोजेक्ट को क्रिएट कर पाएंगे। अब उस प्लग, उस प्लगइन को कैसे डाउनलोड करना है, तो अगर आप इस विंडो पे हो तो सिंपली आप कॉन्फ़िगर पे जा सकते हो और यहाँ पे प्लगइन का सिंपल ऑप्शन है। अदरवाइज आप सेटिंग्स पे ओपन कर लो और सेटिंग्स को जब आप ओपन कर लोगे तो जब आप सेटिंग को ओपन कर लोगे तो होगा क्या, आपको सिंपली ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे सिंपली आप सर्च कर लो। आप क्या सर्च करोगे, अब इसके बाद प्लगइन सर्च कर लो, plugin not plugin, plugin, ठीक है। प्लगइन का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। देखिए जब आप यहाँ सर्च करोगे तो यहाँ नीचे ऑप्शन मिलेगा, इसको आप क्लिक कर लीजिएगा, परफेक्ट है। और सिंपली जब क्लिक कर लोगे तो आपको आना है मार्केट प्लेस पे और यहाँ पे आपको सर्च करना है स्प्रिंग। जैसे आप स्प्रिंग डालोगे तो आपके पास बहुत सारे आएंगे और ऑब्वियस सी बात है बहुत सारे आने का मतलब है कि सारे किसी न किसी काम के लिए किसी न किसी ने बनाया और सबके अपने अपने एडवांटेजेस हैं। तो बट हमें हमें जो चाहिए वो हमारा स्प्रिंग असिस्टेंट, जो सबसे पहला वाला है, तीन सौ चौंतीस पॉइंट आठ के बी का है, ठीक है। सिंपली तो सिंपली हमको क्या करना है, इस स्प्रिंग असिस्टेंट वाले पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। ये थोड़ा सा टाइम लेगा, इंस्टॉल हो जाएगा depending upon your internet connection. तो जितना टाइम इंटरनेट का लेगा ये लेगा और ये इंस्टॉल हो जाएगा सिंपल। जब इंस्टॉल हो जाएगा तो ये ऑप्शन देखिए रीस्टार्ट आईडी का देगा, आप सिंपली इसको रीस्टार्ट कर सकते हो आईडी को। ऑब्वियसली बात जब रीस्टार्ट करोगे तभी चेंजेस रिफ्लेक्ट होंगे, तो मैं रिकमेंड करूंगा आप एक बार इसको रीस्टार्ट कर लीजिएगा, ठीक है। जब हम लोग इसको रीस्टार्ट कर लेंगे तब हमारा वो स्प्रिंग असिस्टेंट वाला जो प्लगइन था वो इनेबल हो जाएगा। इनेबल हो जाएगा तो वो क्या फ़ायदा करेगा भाई, ऑब्वियसली बात है वो फ़ायदा करेगा, हमें कुछ ना कुछ चीज़ें प्रोवाइड करेगा, लड्डू पेड़ा जिसको हम लोग खा सकते हैं, मौज कर सकते हैं, ठीक है। सो जब हम लोग का प्लगइन इनेबल हो जाएगा तब हम लोग न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बहुत बढ़िया, नीचे स्प्रिंग असिस्टेंट। ये कब आया? ये आया जब आपने वो प्लगइन स्प्रिंग असिस्टेंट वाला डाउनलोड किया और साथ ही साथ में उसको इनेबल किया रीस्टार्ट करके, ठीक है। अब हम लोग को ये स्प्रिंग असिस्टेंट क्या करेगा, ये इनेबल इसने कर दिया जिससे हम लोग स्प्रिंग बूट के प्रोजेक्ट को क्रिएट कर पाएंगे। आप देखोगे जब आप इस पे, इस पे ऑप्शन ले जाओ, इस पे जब आप माउस ले जाओगे, होवर करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा स्प्रिंग बूट, देखिए टूल टिप आ रही स्प्रिंग बूट Bootstrap Spring application using Spring Boot and Spring Cloud Data Flow. तो आप इन दोनों को यूज़ करके स्प्रिंग बूट के एप्लीकेशंस को बूटस्ट्रैप कर सकते हैं, मतलब क्रिएट कर सकते हैं, सिंपल सी बात है। तो अब आप अगर अब हमें कोई एप्लीकेशन क्रिएट करना है तो अब हमें स्प्रिंग इनिशियलाइजर से प्रोजेक्ट को डाउनलोड नहीं करना, वो आप कहानी खत्म, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सिंपली आना है अपने IntelliJ IDEA में, सिंपली एक बार फिर से बताता हूँ, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, स्प्रिंग असिस्टेंट पे आना है, यहाँ पे प्रोजेक्ट एस डी के अपना चूज करना है, कौन सा एस डी के मतलब जावा का कौन सा स्टैंडर्ड डेवलपमेंट किट आप यूज़ करोगे। उसके बाद आपको यहाँ पे डिफॉल्ट पे चूज करना है और डिफॉल्ट पे आप देखोगे तो यहाँ पे एक यू आर एल लिखा है H T T P S colon slash slash start dot spring dot I O. अगर आप ये थोड़ा सा आपने ध्यान दिया हो तो ये कुछ जाना पहचाना लगा है, सुना मतलब सुना सुना लग रहा है, नॉट सुना सुना नहीं, सुना सुना लग रहा है। तो ये वही वाला यू आर एल है जो आपने स्प्रिंग इनिशियलाइजर को ओपन करने के लिए यूज़ किया था। तो अब ऐसे बात है ये वहीं से डेटा को फेच करेगा, ठीक है। तो हम लोग सिंपली डिफॉल्ट पे क्लिक कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे। जब आप नेक्स्ट करोगे तो ये थोड़ा सा टाइम लगेगा, और हाँ इंटरनेट ऑन कर देगा, पता चला आप पूरी कहानी देख लो, बाद में आप इंटरनेट ऑन ही ना करो तो ये सारा काम नहीं होगा, ठीक है। तो हम लोग इंटरनेट ऑन कर दिए। अब यहाँ पे जो ऑप्शंस <clears throat> ये मांग रहा है उसको सिंपली डाल दीजिए, फिल कर दीजिए। सबसे पहले ग्रुप आईडी डालना है तो मैं यहाँ पे ले दूंगा com dot J W T, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे आर्टिफैक्ट आईडी में मैं लिख दूंगा J W T authentication, perfect है। स्नैपशॉट वर्जन परफेक्ट है। मेवन टाइप हम लोग यूज़ करेंगे मेवन प्रोजेक्ट। लैंग्वेज जावा, आप यहाँ पे कोटलिन वगैरह यूज़ कर सकते हो। ये सारे वही ऑप्शन है, अगर आपने एक बार भी ध्यान से प्रोजेक्ट को क्रिएट किया होगा। पैकेजिंग जार वर्जन हमें फोर्टीन चाहिए बट यहाँ है नहीं, तो मैं यहाँ पे इलेवन यूज़ कर लूँगा। प्रोजेक्ट का नाम तो मैं वही दूंगा J W T J W T authentication, ठीक है। सर्वर आप डाल सकते हो बट मैं J W T authentication server use करूँगा, ठीक है। सर्वर प्रोजेक्ट डिस्क्रिप्शन में लिख देता हूँ this is just for learning J W T authentication using Spring Boot, Spring Boot, perfect है। पैकेज का नाम मैं दे दूंगा com dot J W T J W T, perfect है। नेक्स्ट, जब सब कुछ फिल हो जाएगा अच्छे से तो आप क्या करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करके नेक्स्ट विंडो पे दूसरे पे विंडो पे जाएंगे। और दूसरी विंडो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये दूसरी विंडो किस लिए है, डिपेंडेंसीज को ऐड करने के लिए कि भैया आप कौन कौन सी डिपेंडेंसीज ऐड करना चाह रहे हो। तो ठीक है, हमें क्या चाहिए, वेब में चाहिए स्प्रिंग वेब, आपको स्प्रिंग रिएक्टिव चाहिए या स्प्रिंग सेशन या जो भी चाहिए, जर्सी चाहिए, जो भी चाहिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और सिक्योरिटी में हमें स्प्रिंग सिक्योरिटी चाहिए, परफेक्ट है। और मतलब जो भी चाहिए, जैसे MySQL connector चाहिए तो आप यहाँ से MySQL type कर सकते हो, MySQL driver add कर सकते हो, आपकी मर्जी है। बट फिलहाल मैं यहाँ पे नहीं ऐड करने वाला हूँ, मेरे पास दो ही हाँ, मुझे लेना है स्प्रिंग वेब एंड सिक्योरिटी। अगर आपको टेम्पलेट इंजन चाहिए तो थाइमलीफ लेना चाह रहे हो तो, तो आप थाइमलीफ ले लो, ठीक है। जो भी आपको टेम्पलेट इंजन यूज़ करना है आप यूज़ कर सकते हो, आप टोटली फ्री हो, ठीक है। आप बहुत आसानी से इसको एक्सप्लोर कर सकते हो, जो भी आप चाहिए। इतनी सारी चीज़ें हैं, testing, cloud routing, Spring cloud routing, ठीक है, क्लाउड की बहुत सारी चीज़ें हैं, गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म, अलीबाबा, बहुत सारी चीज़ें। आयो में आप देख सकते हो, यहाँ पे मैसेजिंग में देख सकते हो, एन नंबर ऑफ चीज़ें हैं, ठीक है।
तो हम लोग क्या करेंगे, जो मुझे चाहिए यहाँ से मैं चूज़ कर लूँगा, सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। अब ये पूछ रहा है आप प्रोजेक्ट कहाँ पे क्रिएट करोगे, तो मेरा प्रोजेक्ट क्रिएट हो रहा है सही जगह पे, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपली फिनिश कर देंगे। अगर आप लोकेशन चेंज करना चाह रहे हो तो सिंपली चेंज कर सकते हो, यहाँ से उठा के वहाँ कर सकते हो, सबको आपको पता ही होगा, ठीक है। सिंपली फिनिश कर देंगे। नेट ऑन कर दीजिएगा, ये थोड़ा सा टाइम लेगा और प्रोजेक्ट को बहुत आसानी से क्रिएट कर देगा, ठीक है। सो डिपेंड करेगा आपके इंटरनेट कनेक्शन पे। जब प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाता है तो मैं आपको बताता हूँ। तो आपको देखो इस तरफ प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर ओपन हो गया, यहाँ पे आपके प्रोजेक्ट है, यहाँ पे प्रोजेक्ट है जे डब्ल्यू टी ऑथेंटिकेशन। इस तरफ देखोगे तो आपका मेवन का विंडो है। इस मेवन विंडो को आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, इस मेवन पे क्लिक करके, परफेक्ट है। ये ज़रूर ये कभी कभी ज़रूरत पड़ती है मेवन डिपेंडेंसीज वगैरह को रिफ्रेश करने के लिए, रीलोड कर सकते हैं इसको, ठीक है। सो हम इसको ऑफ कर देते हैं और आ जाते हैं अपने प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर को थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं, देखते हैं क्या ये वही मेवन का प्रोजेक्ट है स्प्रिंग बूट वाला कि नहीं है, ठीक है। तो हम सिंपली प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे तो हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी है, बट मिल जाएंगी, बट हमें जो इंपॉर्टेंट फाइल मिलेगी Maven dot X M L file, इसको हम लोग ओपन करेंगे। सो हमें दिखेगा कि हाँ भैया कुछ जानी पहचानी चीज़ लिख रही है। पेरेंट में आपका पेरेंट वाला वर्जन है, ठीक है। उसके बाद आपका ग्रुप आईडी वगैरह जो हम लोगों ने डाला था वो सब है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आप देखो, this is just for learning J W T authentication using Spring Boot. फिर वर्जन इलेवन है, इसको हम मैं फोर्टीन कर दे रहा हूँ क्योंकि हम लोग जे डी के फोर्टीन यूज़ कर रहे हैं। तो बस एक सेकेंड, ठीक है। सो मैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हम डिलीट फोर्टीन कर देते हैं, ठीक है। अदरवाइज आप इलेवन रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। डिपेंडेंसीज में आपके पास स्प्रिंग बूट स्टार्टर सिक्योरिटी है, स्टार्टर वेब है, टेस्ट है। तो हम लोगों ने जो जो दोनों लगाई थी वो दोनों यहाँ पे डिपेंडेंसीज है, आप सिंपली यहाँ पे रिलोड कर सकते हो, परफेक्ट है। तो ये तो बढ़िया फाइल बन गई। हम लोग को कुछ और चेंजेस करने हैं तो मैं यहाँ पे बाद में जब प्रोजेक्ट बनाएंगे तो कर लेंगे, या कोई अलग से डिपेंडेंसीज ऐड करनी है तो हम लोग यहाँ पे ऐड कर लेंगे, परफेक्ट है। एस आर सी को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको मेन मिलेगा एंड टेस्ट मिलेगा। ऑब्वियस बात है, मेन मीन्स इसमें रिसोर्सेस और जावा की फाइलें होंगी। ओपन करते हैं, मुझे जावा मिलेगा, रिसोर्सेज मिलेगा। पहले रिसोर्सेज को एक्सप्लोर करते हैं तो आपको वही चीज़ें मिलेंगी जो आप स्टेज में यूज़ करते थे, ठीक है। स्टैटिक, इसके अंदर स्टैटिक फाइलें रख सकते हैं, टेम्पलेट के अंदर टेम्पलेट्स रख सकते हैं, और एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज बेसिकली ये हमारी क्या है, ये हमारी बेसिकली कॉन्फ़िगरेशन फाइल है। इसके अंदर हम server dot server dot port अपना कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। सपोज हमने कहा nine five nine five nine five nine five, ठीक है। या फिर हम लोग बहुत सारी चीज़ें सर्वर डॉट बहुत सारी चीज़ें कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे पोर्ट नंबर सिर्फ मैंने कॉन्फ़िगर कर दिया है। उसके बाद हम अगर जावा को ओपन करें तो हमें वही सारी चीज़ें मिलेंगी। Com dot J W T basically हमारा एक पैकेज है, इसके अंदर हम और पैकेजेस क्रिएट कर सकते हैं, और J W T authentication server application हमारा मेन क्लास है। ये बेसिकली स्प्रिंग बूट की मेन क्लास है जो जिसपे हम लोगों ने जिसपे कौन सा एनोटेशन लगा, स्प्रिंग बूट एप्लीकेशन, ठीक है। अब हमें रन करना है तो हमें बेसिकली इसी क्लास को रन कर देना है। इसके अंदर मेन मेथड है, मेन मेथड चल जाएगा और ये आपके स्प्रिंग एप्लीकेशन को स्टार्ट कर देगा। मैं आपको रन करके दिखा देता हूँ जिससे ये प्रूफ हो जाए कि ये जो प्रोजेक्ट बनाया है वो क्रिएट मतलब सही सही क्रिएट हुआ है और ये प्रोजेक्ट क्रिएट कर ये प्रोजेक्ट चल रहा है, तो हम लोग इस पर काम कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसी पे काम करेंगे। तो राइट क्लिक करेंगे सिंपली और हम लोग सिंपली रन पे जाएंगे और रन कर देंगे सिंपल। इसी वाले अपनी मेन फाइल को रन कर दिए, that's it. ये सिंपली रन कर देगा आपके पूरे एप्लीकेशन को और कुछ भी नहीं करना, बहुत सिंपल है, एज सिंपल एज that, ठीक है। सो देखो सिंपली इसने प्रोजेक्ट आप, आपके प्रोजेक्ट को रन कर दिया और क्योंकि हम लोग ने स्प्रिंग सिक्योरिटी लगा के रखा है तो इसने देखिए पासवर्ड भी जनरेट हो गया। और आप देखोगे आके आप ब्राउजर ओपन कर लो और अब आप यहाँ पे local host colon nine five nine five, क्योंकि मैंने पोर्ट नंबर चेंज किया था, ठीक है। सो आप देखोगे यहाँ पे nine five nine five port number है, आप यहाँ से चेक भी कर सकते हो, ठीक है। So local host nine five nine five है क्या, देखते हैं। सो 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 एक सेकंड, ठीक है, एट जीरो एट जीरो पे चल रहा है, पोर्ट नंबर चेंज नहीं हुआ था क्या? हाँ, so I think port number नहीं चेंज हुआ था, पोर्ट नंबर नहीं चेंज हुआ था, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, सर्वर की स्पेलिंग यहाँ पे गलत हो गई थी इसलिए नहीं चेंज हुआ था। एक बार हम लोग फिर से रिस्टार्ट करेंगे <clears throat> तो आप सही सही लिखोगे तभी चीज़ें होंगी, थोड़े से भी मिस्टेक हो जाएगी तो या तो एरर मिल जाएगी या वो वाला काम नहीं होगा आपका, ठीक है। सो अब हम लोग का परफेक्टली काम होगा, देखते हैं। पोर्ट नंबर देखिए नाइन फाइव नाइन फाइव इसने उठा लिया, ठीक है। सो अब हम लोग का यहाँ पे एप्लीकेशन रन हो जाएगा। आप देखोगे यहाँ पे लॉगिन आ गया क्योंकि हम लोगों ने स्प्रिंग सिक्योरिटी लगा के रखा है, तो अब इसके बाद यहाँ पे परफेक्ट है। सो I think ये एप्लीकेशन चल रहा है। अब देखो, अब इसके बारे में तो मुझे बताने की जरूरत नहीं, अब हम लोग इसमें कोड कर सकते हैं। आपको प्रोजेक्ट मिल चुका है और डायरेक्टली यहीं से क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको दूसरा एप्लीकेशन क्रिएट करना है, सिंपली फाइल पे जाएंगे, न्यू पे जाएंगे, प्रोजेक्ट पे जाएंगे और स्प्रिंग बूट का यहीं से आपको स्प्रिंग असिस्टेंट का ऑप्शन मिल जाएगा और यहीं से हम लोग प्रोजेक्ट को क्या करते रहेंगे, जितनी मर्जी उतनी बार हम लोग प्रोजेक्ट को क्रिएट करते रहेंगे। हमें बार बार स्प्रिंग इनिशियलाइजर पे जाना नहीं पड़ेगा। लेकिन इन फ्यूचर कभी भी आपको इस आ, अगर प्लगइन को डिसेबल करना है या अनइंस्टॉल करना है तो आप उसको अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। फाइल में जाके, सेटिंग्स में जाके एंड सिंपली आप फिर से प्लगइन को सर्च कर सकते हो यहाँ पे, या नीचे दिख जाएगा, नहीं दिखेगा तो आप होशियार हो, यहाँ पे प्लगइन मारो एंड प्लगइन पे क्लिक करो, इंस्टॉल्ड में आ जाओ, स्प्रिंग असिस्टेंट पे सेलेक्ट कर लो एंड सिंपली यहाँ पे इसको डिसेबल कर दो। डिसेबल कर दोगे तो काम नहीं करेगा। साथ ही साथ में आप यहाँ पे क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हो, that's it, finish install मतलब खत्म, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो हम लोग इसी प्रोजेक्ट को यूज़ करके हम लोग अपना जे डब्ल्यू टी ऑथेंटिकेशन क्या करेंगे, हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। उसके बाद मैं लाऊंगा एंगुलर से कैसे आप उसका फ्रंट एंड बना के लॉगिन कंप्लीट बनाओगे। ये वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, लेकिन इस वीडियो में मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ सिखाई और मैंने काफ़ी सर्च किया तब ये चीज़ मिली, काफ़ी यूट्यूब वगैरह पे ये चीज़ मिलेगी नहीं। सो आप ये चीज़, ये वीडियो ज़रूर देखिए क्योंकि ये मुझे थोड़ा सा हेल्पफुल लगा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा IntelliJ आइडिया यूज़ करता हूँ कम्युनिटी फ्री वाला, ठीक है। चल तो गाइस अब मैं चलता हूँ और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और फ्रेंड्स अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। बाय।